हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की एक नई वीडियो में। दोस्तों, यदि आप भी अभी भी डाउट में पड़े हुए हैं कि क्या 2022-23 का syllabus kam hua hai या नहीं हुआ है, तो आज की इस वीडियो को अंत तक देख लीजिए। पूरा डाउट आज मैं आपका क्लियर कर देने वाला हूं। एक एक चीज़ समझा दूंगा कि किस क्लास में कितना क्या syllabus kam hua hai किस सब्जेक्ट में, ठीक है। और लाइव प्रूफ दिखाऊंगा कि क्या सच में syllabus kam hua hai या फिर लोगों द्वारा झूठा वीडियो बनाया जा रहा है। तो आज का ये वीडियो अंत तक देख लीजिए, पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो इसके लिए आप भी साथ में लाइव कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने मोबाइल का गूगल ब्राउज़र ओपन कर लीजिए, ठीक। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर सर्च टैब में क्लिक कर देना है। सर्च टैब में U P M S P search कर देना है। उसके बाद क्या करना है, देखिए U P M S P search करने के बाद आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसे मैं बता रहा हूँ, ठीक है, ये वाली वेबसाइट, ठीक, इसी पर आपको क्लिक कर देना है। अब भैया यहाँ पर क्लिक करोगे तो आप कैसे समझोगे कि कैसे क्या syllabus kam hua hai, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। इसके लिए क्या करना है आपको, यहाँ पर ये साइड में थ्री डॉट दिख रहे हैं, ठीक है, कॉर्नर में, यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या करना है, ये महत्वपूर्ण लिंक्स पर क्लिक कर देना है, ठीक। उसके बाद क्या करना है, आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है, जैसे मैं बताता हूँ, देखिए नीचे की तरफ स्क्रॉल कर दीजिए। तो नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे लिखा हुआ है पाठ्यक्रम सत्र 2022-23, ठीक है। यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो भैया आपके सामने पूरे सब्जेक्ट का जो syllabus है वो आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं syllabus all subject class wise season 2022-23, ठीक है। अब यहाँ पर देखो क्लास नाइन्थ का पूरा दिया हुआ है, जितने भी सब्जेक्ट हैं पूरे शुरू से अंत तक आप देख सकते हो, ठीक है। ऐसे ही टेंथ का दिया हुआ है, ऐसे ही इलेवेंथ का और ऐसे ही ट्वेल्थ का दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर इस वर्ष का पूरा syllabus दिया हुआ है, यहाँ से आप प्रत्येक सब्जेक्ट का डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पर है क्या दोस्तों कि कुछ सब्जेक्ट का syllabus अभी नया नहीं आया है, यानी कि 2022-23 का syllabus कुछ सब्जेक्ट का अभी नहीं आया है। कैसे नहीं आया मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। और कुछ सब्जेक्ट का आ गया है, तो मैं सभी सब्जेक्ट का आपको दिखाऊंगा क्लास टेंथ का, ठीक है, क्योंकि क्लास टेंथ वालों को बहुत ज़्यादा मतलब डाउट है, ठीक है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर देखो दिया हुआ है हिंदी, और यहाँ पर सभी जितने भी जो है विषय चलते हैं उनका मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। जैसे सभी का आप डाउनलोड करने के लिए आप यहाँ पर डाउनलोड क्लिक कर देना है, उसके सामने वाले बटन पर वो डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर सभी का डाउनलोड कर लेता हूँ, कैसे कैसे कौन कौन से। एक मैं एलिमेंट्री हिंदी का डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक। उसके बाद क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए मैं सभी सब्जेक्ट का डाउनलोड करता हूँ। मैं आपको दिखाता भी जाता हूँ साथ साथ में कौन कौन से सब्जेक्ट का डाउनलोड करना है, और फिर लाइव प्रूफ आपको दिखाऊंगा कि किस में कितना कम हुआ है, ठीक है। इंग्लिश का देखो डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक। उसके बाद देखो यहाँ पर संस्कृत का भी है, संस्कृत का भी डाउनलोड कर लेते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए और नीचे चलते हैं, यहाँ पर मैथ्स का दिया हुआ है, मैथ्स का देख सकते हो, मैथ्स का भी डाउनलोड कर लीजिए, ठीक। उसके बाद देखो यहाँ पर साइंस का डाउनलोड कर लीजिए।
साइंस का भी डाउनलोड कर लीजिए, ठीक। उसके बाद देखो यहाँ पर सोशल साइंस का भी डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए अब इतने सब्जेक्ट का मैं आपको दिखाता हूँ कि किस में क्या कम हुआ है, कौन सा अभी नया आया है, कौन सा अभी पुराना ही है, ठीक है। तो डाउनलोड कर लीजिए, इसके बाद इनको हम चलिए ओपन करते हैं। तो दोस्तों हमने जो अभी पीडीएफ फाइल डाउनलोड किया था हमने उसे ओपन कर लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हो विषय प्रारंभिक हिंदी का कक्षा दस का है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो कक्षा दस विषय प्रारंभिक हिंदी का है और इसमें क्या क्या रहेगा सब कुछ बताया गया है, आप इसे डाउनलोड करके देख सकते हो। अब इसमें प्रारूप क्या है कि तीस परसेंट सिलेबस कम हुआ है, उसे मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि भैया तीस परसेंट सिलेबस हिंदी में आपका कहाँ से कम हुआ है, क्या प्रारूप है। तो आप नीचे स्क्रॉल करते जाइए, देखो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है शैक्षिक सत्र 2022-23 हेतु आंतरिक मूल्यांकन। इसका मतलब क्या है कि ये जो पीडीएफ फाइल है वो इस वर्ष के लिए ही है, पुरानी पीडीएफ फाइल ये नहीं है। नहीं तो यहाँ पर 2022-23 के बारे में डिटेल क्यों दी होती, ठीक है। यहाँ पर 22-23 के बारे में डिटेल दिया गया है, इसका मतलब कि ये पीडीएफ जो है ये 2023 वाले बच्चों के लिए है, ठीक। और नीचे आएंगे देखिए ध्यान से, तो यहाँ पर देखो क्या लिखा गया है, ध्यान से देखो, तीस प्रतिशत कम किया गया पाठ्यक्रम। इसका मतलब कि 2022-23 के लिए भी तीस प्रतिशत सिलेबस यहाँ पर कम किया गया है, साफ-साफ यहाँ पर हाईलाइट किया गया है, ठीक है। तो हिंदी में जो कम हुआ है वो आप पीडीएफ डाउनलोड करके देख सकते हो, इतने चैप्टर आपके प्रारंभिक हिंदी में कम हुए हैं, ठीक है। दूसरी हिंदी जो है उसमें नहीं, प्रारंभिक हिंदी, और दूसरी हिंदी का भी आप डाउनलोड करके देख सकते हो कि उसमें कितना कम हुआ है। चलिए अब चलते हैं अगले सब्जेक्ट को ओपन करते हैं। अब देखो गाइस, मैंने संस्कृत सब्जेक्ट का ओपन कर लिया है कक्षा दस का, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हो विषय संस्कृत कक्षा दस। अब संस्कृत में क्या-क्या कम हुआ है चलिए उसको भी दिखाते हैं। आप नीचे स्क्रॉल करते जाइए निस्संदेह, ठीक है। पहले प्रूफ दिखाता हूँ कि ये इस वर्ष का पीडीएफ है कि नहीं। तो आप यहाँ पर देख सकते हो साफ-साफ क्या लिखा गया है, शैक्षिक सत्र 2022-23 हेतु आंतरिक मूल्यांकन निम्नवत कराए जाने की संस्तुति की जाती है, ठीक है। यानी 2022-23 का ही ये पीडीएफ है। उसके बाद नीचे जाएंगे तो क्या लिखा हुआ है, तीस प्रतिशत कम किया गया पाठ्यक्रम, और किससे क्या कटा हुआ है, संस्कृत गद्य भारती से कितना कटा है, संस्कृत पद्य पीयूषम से इतना कटा है, कथा नाटक कौमुदी से इतना कटा है, ठीक है। व्याकरण से देखो कितना कटा हुआ है, सब कुछ यहाँ पर डिटेल में बताया गया है। आप भी यहाँ पर इसको डाउनलोड करके देख सकते हो। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट सब्जेक्ट का देखते हैं। अब देखो दोस्तों, मैंने मैथ सब्जेक्ट का खोल लिया है कक्षा दस गणित विषय गणित, ठीक है, कक्षा दस का। चलिए अब इसमें देखते हैं किस पर क्या कम हुआ है, कहाँ पर क्या कम हुआ है और ये किस वर्ष का पीडीएफ है, इसको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखो साफ-साफ बताया गया है कि 2022-23 का ये भी पीडीएफ है, ठीक है। और नीचे चलो, नीचे चलो, देखो यहाँ पर क्या क्या लिखा गया है कि तीस प्रतिशत कम किया गया पाठ्यक्रम। अब देखो किसमें कितना कम हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हो, लाइव स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो इसका और जा कर के लिख लीजिए। और ये हंड्रेड परसेंट रियल बात है क्योंकि आपके सामने मैंने इसे यूपी एमएसपी की वेबसाइट से डाउनलोड किया है, ठीक है। और यूपी एमएसपी मतलब उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद। तो चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट का देखते हैं।
अब देखो स्टूडेंट्स, मैंने साइंस सब्जेक्ट का ओपन कर लिया है और मैं सभी सब्जेक्ट का बारी बारी से आपको दिखा रहा हूँ कि किसमें कितना कम हुआ है, ठीक है। और नीचे स्क्रॉल करते जाओ, देखो बताया गया है साफ साफ कि शैक्षिक सत्र 2022-23 हेतु अंतरिम मूल्यांकन निम्नवत कराए जाने की संस्तुति की जाती है। उसके बाद आप नीचे स्क्रॉल करो, नीचे स्क्रॉल करो, देखो सब कुछ बताया गया है इसी पे, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो दिया गया है 30% कम किया गया पाठ्यक्रम की इस वर्ष के लिए कितना पाठ्यक्रम पाठ्यक्रम कम हुआ है आप यहाँ से देख सकते हो। इतना ज़्यादा पाठ्यक्रम साइंस से आपके कम हुआ है, तो अभी के अभी जा कर के टिक कर लीजिए और इनको बिल्कुल भी नहीं पढ़ना है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और चलिए चलते हैं अब एक लास्ट सब्जेक्ट सोशल साइंस का भी आपको दिखाते हैं। तो गाइस चलिए अब हम आपको सोशल साइंस का भी दिखाते हैं। यहाँ पर देखो दिया गया है विषय सामाजिक विज्ञान कक्षा 10, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करो, नीचे स्क्रॉल करो, पूरा प्रूफ दिखाने वाला हूँ कहाँ पर क्या कम हुआ है और कितना आपको पढ़ना है कितना आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पर सब कुछ बताया गया है, पूरी डिटेल में जानकारी दी गई है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि यह पीडीएफ भी 2022-23 के लिए है, ठीक है। और नीचे देखो साफ-साफ लिखा गया है कि 30% कम किया गया पाठ्यक्रम और किसमें कितना कम हुआ है देख सकते हो। इतिहास के अंश में औद्योगिकरण का युग, मुद्रण संस्कृति और आधुनिक विश्व, आप पूरा इसे पढ़ लीजिएगा डाउनलोड करके। देखो पूरा किससे कितना कम हुआ है, अर्थशास्त्र से, यानी सभी सब्जेक्ट का मैंने आज आपको दिखा दिया कि किसमें कितना कम हुआ है। और आप अपना डाउट अब 100% क्लियर कर लीजिए। और आपके टीचर लोग अभी नहीं बताएंगे कि 30% कम हुआ है, क्योंकि वो सोचेंगे कि बच्चे जो है वो कम पढ़ेंगे, ठीक है। इसलिए आप अभी से पढ़ाई कीजिए और 30% सिलेबस जो कट गया है उसे बिल्कुल भी मत पढ़िए। ये 100% कुछ दिन बाद आपके टीचर लोग भी बताएंगे कि syllabus kam hua hai। तो यदि video अच्छा लगा है तो Like कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हो तो Subscribe कीजिए ताकि रोज़ाना की नई नई नोटिफिकेशन आपके लिए सबसे पहले पहुंचेगी।